हेलो एवरीवन, तो आज हम लोग देखेंगे database management system term two I T four zero two class ten. तो आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो टॉपिक है वो है DATABASE. DATABASE क्या होता है देखते हैं। A database is an organised collection of data. Organised collection of data. अब ऑर्गेनाइज्ड क्या होता है? ऑर्गेनाइज्ड का मतलब होता है कि कोई भी डेटा है उसको एक सीक्वेंस में या एक सीरियल में रखा गया है, ठीक है, उसको बोलते हैं ऑर्गेनाइज्ड। कलेक्शन ऑफ डेटा का मतलब कि जहाँ पर ढेर सारे डेटा हो एक जगह पर, या वो भी क्या हो, ऑर्गेनाइज्ड हो, सीक्वेंस में हो, तो उसको बोलेंगे ऑर्गेनाइज्ड कलेक्शन ऑफ डेटा। तो ये होता है DATABASE, जहाँ पर ढेर सारे डेटा एक सीक्वेंस में रखे हुए रहते हैं। अब फॉर एग्जांपल की बात करें, जैसे कि एक स्टेशनरी शॉप है, ठीक है, और जो स्टेशनरी शॉप है बेसिकली इसका जो पूरा रिकॉर्ड होता है ना स्टेशनरी शॉप के एक DATABASE में होता है। जैसे कि कि कितने मटेरियल्स अवेलेबल हैं, जितने भी मटेरियल होते हैं उसके डिटेल कहाँ पे अवेलेबल होते हैं, उस शॉप के DATABASE में अवेलेबल होते हैं, ठीक है, कि पेन है, बुक्स हैं, ठीक है, या कोई कॉपीज़ है, तो ये सारे जितने भी डिटेल्स हैं मटेरियल के वो कहाँ पर होते हैं, शॉप के DATABASE में होते हैं। सेम उसी तरह से अगर हम कंप्यूटराइज सिस्टम की बात करें तो हमें कुछ ऐसी फाइल हमारे पास होती हैं जिसको हमें मैनेज करना पड़ता है। जैसे दो चार है तो ठीक है, आप कहीं पे लिख सकते हो, बुक्स कॉपी वगैरह में कहीं पे लिख सकते हो, लेकिन अगर वही एक हज़ार डेटा है, दो हज़ार डेटा है, तो आप कहाँ पर रखोगे उसको, तो आपको कंप्यूटर में मेंटेन तो करना ही पड़ेगा। तो इसके लिए क्या होता है, कंप्यूटर की ज़रूरत होती है और उसमें कुछ सॉफ्टवेयर की ज़रूरत होती है। जैसे कि हमें open office dot O R G base है जिस पे आप करंटली काम कर रहे हो, अगर क्लास टेंथ में I T पढ़ रहे हो, ठीक है, और माई एस क्यू एल है, इसका भी यूज किया होगा आपने, एस क्यू एल दिया है। तो ये सारे क्या है, सॉफ्टवेयर के नाम हैं जिनका यूज करके DATABASE को मैनेज किया जाता है, ठीक है, DATABASE को मैनेज किया जाता है। अब मैनेज करने का मतलब है कि जितने भी आप डेटा है ना, क्या करते हो, उसको मैनेज करते हुए कंप्यूटर में एक टेबल बना के रखते हो। अगर कोई चेंजेस करना है तो उसमें मॉडिफाई भी कर सकते हो, अपडेट भी कर सकते हो, डिलीट भी कर सकते हो अपने डेटा को, अपने अकॉर्डिंग जो भी चीज़ें आपको रिक्वायरमेंट होती है। तो ये होता है DATABASE. अब बात करते हैं दूसरे टॉपिक का, वो है database management system, DBMS क्या होता है। सो DBMS क्या होता है, system is a software package with computer programs that controls the creations, maintenance and use of database. DBMS एक सॉफ्टवेयर होता है या एक तरह का कंप्यूटर प्रोग्राम होता है जो कंट्रोल करता है जो भी चीज़ें आप DATABASE में करना चाहते हो। जैसे मेंटेन करना चाहते हो DATABASE को अपना, या कुछ क्रिएट करना चाहते हो कुछ टेबल्स और उसमें डेटा रखना चाहते हो, या बोल सकते हो उसमें अपडेट या मॉडिफाई करना चाहते हो। तो ये सारी चीज़ें क्या होती है, अलाउ होती हैं database management सॉफ्टवेयर में।
A DBMS allow different user application program to currently data access the same database. अब एक खास बात और है, जो DATABASE होता है ना वो क्या करता है, एक ये एक, एक तरह का ऐसा सॉफ्टवेयर होता है जो डिफरेंट यूजर को सेम टाइप पर अलाउ करता है उस DATABASE को एक्सेस करने में, ठीक है। यानी कोई हम बोल सकते हैं कि कोई दूसरा यूजर है वो पहले से यूज कर रहा है सेम DATABASE को, लेकिन किसी और यूजर को वो सेम DATABASE रिक्वायरमेंट है तो वो भी उसको एक्सेस कर सकता है सेम टाइम पे। ये बड़ी, बहुत बड़ी खासियत है इसमें। अगर हम बात करें database management system software की, तो यहाँ पर नीचे नाम दिया गया है, जैसे कि ऑरेकल है, ये भी DBMS software है, IBM DB2 है, माइक्रोसॉफ्ट SQL server है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस, ठीक है। ये सारे क्या है, जितने भी यहाँ पर नाम दिख रहे हैं आपको, ठीक है, ये क्या है, सब के सब सॉफ्टवेयर है, DATABASE सॉफ्टवेयर है। चलिए अब ये कह रहा है कि जो अगर आप डेटा को रखना चाहते हो अपने DATABASE में तो दो तरह से आप रख सकते हो। दो तरीका है, पहला जो तरीका है वो है फ्लैट फाइल, और दूसरा जो तरीका है अपने डेटा को DATABASE में रखने का वो है रिलेशनल। तो फ्लैट फाइल क्या होता है, फ्लैट फाइल जब हम लोग यूज करते हैं तब हमारे पास, ठीक है, कब यूज करते हैं, जब हमारे पास बहुत ही कम अमाउंट ऑफ डेटा होता है, यानी जब हमें 10 या 20 या 50 लोगों का डेटा होता है तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, फ्लैट फाइल का यूज करते हैं। लेकिन वहीं हमारे पास 500 है या 10,000 है, ठीक है, 10,000 डेटा है, तो इसको मेंटेन करने के लिए रिलेशनल DATABASE का यूज किया जाता है, ठीक है। फ्लैट फाइल कम डेटा रहता है तब इसका यूज होता है, रिलेशनल DATABASE इसका जब हमारे पास ज़्यादा DATABASE, ज़्यादा डेटा रहते हैं तब हम लोग यूज करते हैं इसको। चलिए नेक्स्ट है DATABASE सर्वर। अब DATABASE सर्वर क्या होता है कि जितने भी डेटा, ठीक है, हमारे होते हैं वे सर्वर पर ही स्टोर होते हैं, या हम लोग सर्वर से ही कंट्रोल कर सकते हैं इसको, DATABASE को। A database server are dedicated computers that holds the actual databases. ये क्या करता है, जो मेन DATABASE है वो DATABASE सर्वर पर ही होता है, and run only on DBMS and relational software. किस पे रन हो सकता है, सिर्फ DBMS software पे ही ये रन हो सकता है DATABASE सर्वर, ठीक है। अब DATABASE सर्वर क्या होता है, मैंने पहले बताया कि एक तरह से कंप्यूटर प्रोग्राम्स होता है जो एक्चुअल DATABASE क्या करता है, ये स्टोर करता है DATABASE सर्वर पर, और DATABASE सर्वर को किस तरह एक्सेस किया जा सकता है, DBMS software के द्वारा एक्सेस किया जा सकता है, ठीक है। चलिए नीचे नीचे चलते हैं, यहाँ पर दिया है RDBMS यानी रिलेशनल database management system, जिसको RDBMS कहा जाता है। ये क्या होता है देखते हैं।
Is a database management system that is based on the relational model. जो आर DBMS है वो रिलेशनल मॉडल का DATABASE है। मतलब कि जब आपके पास बहुत ही ज़्यादा तादाद में डेटा होते हैं तो R D B M S model को यूज किया जाता है अपने डेटा को मेंटेन करने के लिए या उसमें रखने के लिए, स्टोर करने के लिए। In the relational model of database all data is represented in the term of tuples. जितने भी डेटा होते हैं किस तरह रिप्रेजेंट करते हैं इसमें आर DBMS में, टपल्स यानी रो में, ठीक है। और किस में करते हैं, टेबल्स में, यानी हम लोग क्या करते हैं, रो बनाते हैं, कॉलम बनाते हैं और एक तरह से एक क्या होता है पूरा टेबल होता है। और इसी टेबल में हम लोग क्या करते हैं, रिलेशनल database management system, हम लोग इसमें अपने डेटा को रखते हैं, ठीक है। इसको बोला जाता है रिलेशनल database management system, जो कि एक टेबल यूज कर, किया जाता है, रो एंड कॉलम होता है टेबल में, और इसी में अपने डेटा को स्टोर किया जाता है। अब नेक्स्ट है database concept. Database contain object that are used for storing and managing information. अब DATABASE के कुछ कॉन्सेप्ट होते हैं, कौन कौन से ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट का मतलब कुछ पार्ट होते हैं। तो पहला जो होता है वो है आइटम। आइटम क्या होता है देखते हैं। Item is about which information is stored in the database. Item किसको कहते हैं? ऐसी इंफॉर्मेशन जो DATABASE में पहले से स्टोर्ड है, ठीक है, उसको बोलेंगे आइटम। दूसरा जो चीज़ है वो फील्ड। फील्ड क्या होता है? Each questions that we ask about our item is a field. यानी फील्ड, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे एक टेबल में बना देता हूँ, ठीक है, यहाँ पर टेबल है और यहाँ पर क्या मैं इस वाले में लिख दूंगा रोल नंबर, इसमें होगा स्टूडेंट नेम, ठीक है, और इसमें स्टूडेंट एड्रेस, ठीक है। तो ये क्या हो गया, जितने ऊपर के जितने भी हैं, ठीक है, रोल नंबर है, स्टूडेंट नेम है, स्टूडेंट एड्रेस है, ये क्या है, एक फील्ड है। और फील्ड के थ्रू ही हमें पता चलता है कि किस किस टाइप का डेटा इसमें है। जैसे रोल नंबर में किस टाइप का डेटा रहेगा, न्यूमेरिकल रहेगा वन टू थ्री के फॉर्म में। स्टूडेंट नेम में क्या होगा, टेक्स्ट रहेगा। स्टूडेंट एड्रेस में क्या होगा, इसमें भी टेक्स्ट रहता है। तो फील्ड से ही हमें पता चलता है कि किस तरह के डेटा, ठीक है, इस फील्ड में या इस रो वाले रो में स्टोर्ड होना है। नेक्स्ट है रिकॉर्ड। रिकॉर्ड क्या होता है देखते हैं। Record is a set of information made up of a fields stored in your database about one of the items. Record क्या होता है? सेट ऑफ इंफॉर्मेशन। जैसे यहाँ पर मैंने एक टेबल लिखा है, टेबल मैंने बना दिया, ठीक है, दो रो है यहाँ पर। जैसे यहाँ पर स्टूडेंट का नाम था, ठीक है, रोल नंबर वन है, पहले स्टूडेंट का नाम रोल नंबर वन है, ठीक है, और उसका नाम है रवि एंड उसका एड्रेस है, ठीक है, दिल्ली, ठीक है। तो ये क्या होगा, पूरी तरह से यहाँ से यहाँ तक ये रिकॉर्ड हो गया, किसका, रवि का रिकॉर्ड हो गया। तो इसको बोलते हैं रिकॉर्ड, यानी एक पूरे रो को, यानी कंप्लीट इंफॉर्मेशन किसी व्यक्ति के बारे में, उसको बोलते हैं रिकॉर्ड। और वैल्यू क्या होती है, वैल्यू देखते हैं। Value is the Actual text or a numerical amount or data that you put in while adding information to your database. Value क्या है कि वैल्यू बेसिकली क्या होता है, एक्चुअल टेक्स्ट होता है या न्यूमेरिकल अमाउंट ऑफ डेटा होता है या डेट होता है। तो जो वैल्यू है, वैल्यू से हमें पता चलती है कि किस तरह का डेटा हम अपने DATABASE में ऐड कर रहे हैं, चाहे टेस्ट हो, टेस्ट मतलब A B C, numerical one two three या डेट टाइम, तो डेट टाइम जानती हो। तो वैल्यू क्या होता है, हमें बताता है कि किस तरह का DATABASE या डेटा हम लोग DATABASE में ऐड कर रहे हैं। नेक्स्ट आता है की फील्ड। की फील्ड क्या होता है? Key field is a value in the field that that is uniquely identifies. Key field या प्राइमरी की भी इसको बोला जाता है, यानी ऐसा फील्ड जिसमें सारे के सारे क्या हो, डेटा यूनिक हो, अलग हो, उसको बोलते हैं प्राइमरी की या की फील्ड। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एक दिया है कि what is organised in a relational database management system, यानी हाउ डेटा इज ऑर्गेनाइज्ड, यानी किस तरह से डेटा ऑर्गेनाइज्ड होता है रिलेशनल database management system में। तो हम लोग कहेंगे in R D B M S data is organised in the form of interlinked tables, यानी आर DBMS में जो डेटा होते हैं किस तरह ऑर्गेनाइज होते हैं, एक टेबल में या एक हम बोल सकते हैं टेबल का, टेबल में जो डेटा होते हैं ऑर्गेनाइज्ड होते हैं। नेक्स्ट है टॉपिक, वो है data storage table. Data storage table क्या होता है? A table is a set of data element that is organised using a model of vertical columns and horizontal rows. Data storage table क्या मतलब होगा कि इसमें क्या होता है, टेबल होता है जिसमें रोज होते हैं और कॉलम होते हैं, ठीक है, इसको बोलते हैं डेटा स्टोरेज टेबल। तो इसमें क्या हो सकता है, जितने भी ये एरिया है इसमें हम लोग डेटा को फिल कर सकते हैं, तो इसको बोलते हैं हम लोग डेटा स्टोरेज टेबल। कॉलम और फील्ड, कॉलम और फील्ड किसको बोलते हैं? A column is a set of data values of a particular simple type, one for each row of the table. For example, employee code, employee name, employee address, ये क्या है, सारे के सारे फील्ड हैं या कॉलम्स हैं। नेक्स्ट आता है रोज और रिकॉर्ड और टपल्स। रोज, रिकॉर्ड्स और टपल्स, ये तीनों के तीनों एक ही नाम है, ठीक है। पूछ दे व्हाट इज अ रो, तो ऐसा नहीं कि मतलब वहीं पर दूसरा पूछ दे टपल्स क्या आता है, दोनों सेम ही होते हैं। रो, रिकॉर्ड एंड टपल्स तीनों के तीनों नाम जो है सेम होते हैं। और row represent a single data item in a table. Row क्या रिप्रेजेंट करता है, एक सिंगल डेटा आइटम टेबल में रिप्रेजेंट करता है। Each row in the table represents a set of related data and every row in the table has the same structure. यानी हर एक टेबल में क्या होता है, जो रो होती है वो सेम स्ट्रक्चर का होता है। ऐसा नहीं कि मैंने यहाँ पर बना दिया कोई टेबल तो ये ज़्यादा हो गया, ये कम हो गया, ठीक है, ऐसा नहीं होता।
डेटा टाइप्स, डेटा टाइप्स क्या होते हैं? So data types are used to identify the types of data we are going to store in the database. Data type से ही पता चलता है कि हम लोग DATABASE में किस तरह का डेटा जा रहे हैं इंसर्ट करने। जैसे यहाँ पर डिफरेंट तरह के डेटा टाइप हैं, जैसे कि यहाँ पांच तरह के डेटा टाइप हैं। जैसे कि पहला है numeric data type. Numeric data type में क्या होता है, वन टू थ्री फोर इस तरह के डेटा आते हैं, ठीक है। दूसरा है alpha numeric. Alpha numeric data type में क्या होता है, इसमें आते हैं one two three A B C, ठीक है, इस तरह के डेटा आते हैं। नेक्स्ट है बाइनरी टाइप्स। बाइनरी टाइप्स क्या हो गया, इमेज आ गया, वीडियो हो गया, ठीक है, इस तरह के डेटा आते हैं। डेट टाइम में क्या होगा, डेट टाइम जैसे कि आज कितना डेट है, आज है आपका thirteen two two thousand twenty two, ठीक है, ये क्या है डेट। अगर टाइम की बात करें तो अलेवन फोर्टी या इस तरह से टाइम भी मेंशन कर सकते हो। अदर वेरिएबल टाइप और कुछ अदर भी होते हैं। अब यहाँ पे क्या किया, वन बाय वन को एक अच्छे से हम बोल सकते हैं एक्सप्लेन किया। जैसे कि न्यूमेरिक टाइप्स क्या होता है, they are used for describing numeric value. ये कह रहा है ना न्यूमेरिक वैल्यू होता है इसमें, जैसे बुलियन हो गया, येस या नो हो गया, टाइनी इंटीजर हो गया। टाइनी इंटीजर क्या होता है, यहाँ पर सेवन डेसिमल आ सकता है, ठीक है। अब यहाँ पर स्मॉल इंट में क्या होता है, एट, एट रियल नंबर आ सकता है। अब यहाँ पर इंटीजर है नाइन नंबर आ सकता है और फ्लोट भी आ सकता है। और यहाँ पर बिग इंटीजर है जो टेन नंबर आ सकता है और डबल भी आ सकता है। डबल का मतलब पॉइंट, ठीक है, आते हैं। नेक्स्ट है अल्फा न्यूमेरिक टाइप्स। इस तरह के डेटा क्या होते हैं, ऐसे डेटा जिसमें टेक्स्ट, ठीक है, यानी ए बी सी और वन टू थ्री भी मौजूद हो, ठीक है, दोनों अल्फा न्यूमेरिक यानी न्यूमेरिक भी हो और अल्फाबेटिकल भी हो। तो लॉन्ग वायरकैर को मतलब क्या होता है, मेमोरी में सेव होता है जो कि लॉन्ग टेक्स्ट होता है। कैरेक्टर को बोलते हैं टेक्स्ट फिक्स, जो कुछ फिक्स लिमिटेड होता है। वर्कर को बोलते हैं टेक्स्ट ऑफ स्पेसिफाइड लेंथ, कुछ लेंथ इसकी ज़्यादा होती है। वर्कर इग्नोर केस होता है, कंपेरिजन और नॉट केस सेंसिटिव, ये सारी चीज़ें होती हैं। बाइनरी में क्या होता है, binary types are used for storing data in a binary formats. It can be used for storing photos, music files, ठीक है, फोटो और म्यूजिक फाइल का हम बोल सकते हैं स्टोर की कर सकते हो बाइनरी डेटा टाइप में। जैसे पहला है लॉन्ग वायर बाइनरी इमेज कर सकते हो, बाइनरी में फिक्स, वर बाइनरी, ये सारे हैं। डेट टाइम है, डेट टाइम होता है, आप जानती हो, डेट है, टाइम है, टाइम स्टैम्प्स है। नेक्स्ट आता है प्राइमरी की। प्राइमरी की क्या होता है, मैंने पहले ही बताया है कि ऐसी फील्ड या कॉलम जिसके डेटा क्या हो, पूरे पूरे यूनिक हो, अलग हो, उसको बोलते हैं प्राइमरी की। फॉरेन की क्या बोलते हैं, the foreign key identify a column और set of column in one referencing table that refers to the column और set of columns to into another reference table. मतलब कि यहाँ पर दो टेबल होते हैं, ठीक है, यानी इसमें क्या होता है, पहले वाला टेबल में, यहाँ पर पहले वाला टेबल में कोई फील्ड है वो प्राइमरी की नहीं होता है, ठीक है, लेकिन इस वाले में दूसरा कोई वही सेम फील्ड है वो प्राइमरी की होता है, तो इसको बोलते हैं फॉरेन की। नेक्स्ट आता है मैनिपुलेटिंग डेटा। मैनिपुलेटिंग डेटा क्या होता है? In a database we can define the structure of the data and manipulate the data using some commands. इसमें कुछ कमांड का यूज करके हम लोग डेटा को मैनिपुलेट कर सकते हैं। डेटा को दो तरह से मैनिपुलेट किया जा सकता है। पहला जो है वो है डीडीएल, जिसको डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज कहा जाता है। दूसरा जो तरीका है वो है डीएमएल, जिसको डेटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज कहा जाता है। तो सबसे पहले हम लोग डेटा डेफिनेशन एंड डीडीएल को जानेंगे ये क्या होता है। सो डीडीएल का यूज बेसिकली होता है स्ट्रक्चर को, ठीक है, स्ट्रक्चर को हम बोल सकते हैं काम किया जा सकता है। जैसे टेबल है, सिर्फ एक टेबल पर काम किया जा सकता है, जैसे कि टेबल, टेबल को डिलीट करना, टेबल के कॉलम को डिलीट करना, या टेबल के रो को डिलीट करना, या इसकी स्ट्रक्चर है इसको चेंज करना। तो डीडीएल में क्या होता है, डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज में जितने भी आप ऑपरेशन करोगे सिर्फ वो टेबल पे इफेक्ट कर सकता है, कुछ कमांड, ठीक है, जितने भी कमांड होंगे टेबल पे इफेक्ट करेगा। लेकिन वही जो डीएमएल होगा वो डेटा पे इफेक्ट होगा, ठीक है, डेटा का आप मैनिपुलेट कर सकते हो। डीडीएल में टेबल पर मैनिपुलेशन होता है और डीएमएल में डेटा पर मैनिपुलेशन होता है। सो यहाँ आप देखते हैं डीडीएल दिया है create, modify and remove database object such as a tables. Tables को क्या कर सकते हो, मॉडिफाई कर सकते हो, रिमूव कर सकते हो, इंडेक्सेस हैं, ठीक है, या यूजर्स वगैरह है, इसको चेंजेस कर सकते हो। जैसे यहाँ पर क्रिएट है, अल्टर है, ड्रॉप है। क्रिएट से क्या होगा, क्रिएट कमांड से use to create a database object, यानी DATABASE ऑब्जेक्ट को क्रिएट किया जाता है, मतलब कि इससे टेबल क्रिएट किया जाता है। अल्टर का मतलब use to modify database object, यानी टेबल को मॉडिफाई किया जाता है अल्टर से। ड्रॉप से use to delete database object, यानी DATABASE के जो टेबल हैं, ठीक है, हम बोल सकते हैं उसको आप डिलीट करते हो, और अल्टर से सिर्फ मॉडिफाई करते हो। नेक्स्ट आता है data manipulation language. Data manipulation DML क्या होता है? It is standard for a command that enable users to access and manipulate data in the database. यानी ये क्या करता है, कोई भी टेबल में डेटा है, यानी इसमें कोई डेटा है, वन है, टू है, ठीक है, फाइव है, सिक्स है, कोई भी डेटा है, तो ये क्या करता है, जो DML data manipulation language है वो सिर्फ डेटा पर काम करता है, टेबल पर नहीं। तो इसमें सेलेक्ट, अगर इस टेबल से हमें कुछ आइटम सेलेक्ट करके डिस्प्ले करना है यहाँ पर, तो सेलेक्ट कमांड के थ्रू करते हैं। क्या यूज होता है देखते हैं। Use for retrieval of information from the database. इससे क्या करते हैं, रिट्रीव करते हैं, डिस्प्ले करते हैं DATABASE से कोई भी इंफॉर्मेशन को सेलेक्ट कमांड के कमांड के थ्रू। दूसरा है इंसर्ट। इंसर्ट का यूज करते हैं हम लोग, use to insertion of new information into the table. हम लोग इंसर्ट कमांड का यूज करके डेटा को इंसर्ट करते हैं टेबल में।
तीसरा जो चीज़ है delete, used for deletion of information in the database. हम लोग क्या करते हैं, DATABASE के जितने भी डेटा है उसको डिलीट करते हैं डिलीट कमांड का यूज करके। नेक्स्ट है अपडेट। अपडेट कमांड का यूज करके हम लोग टेबल में जो भी डेटा है उसको मॉडिफाई करते हैं। नेक्स्ट आते हैं टाइप्स ऑफ डीएमएल। दो तरह के डीएमएल होते हैं, तो प्रोसीड्यूरल होता है, नॉन प्रोसीड्यूरल होता है, ठीक है। सो प्रोसीड्यूरल में से क्या होता है, प्रोसीजरल, प्रोसीजरल, ठीक है। The user specify what data is needed and how to get it. Procedure में क्या होता है, इसमें यूजर को स्पेसिफाई करना पड़ता है कौन सा डेटा उसको नीड है या कौन सा डेटा उसको चाहिए, कैसे चाहिए। नॉन प्रोसीजरल मीन्स क्या होता है, the users only specify what data is needed. इसमें सिर्फ यूजर स्पेसिफाई करता है उसको कौन से डेटा नीड है, और इसके लिए सॉफ्टवेयर का यूज होता है एसक्यूएल, जिसका फुल फॉर्म होता है structured query language. So I hope आपको video काफ़ी अच्छा लगा होगा और ये काफ़ी हेल्प करेगा आपके टर्म टू एग्जाम में। अगर अच्छा लगा please like and subscribe my channel. Thank you.